प्रारंभ से ही हमारे भारत की अमूल्य संस्कृति रही है, जहाँ कई ऐसे आज भी अमूल्य लोग हैं जो धर्म, जात, संप्रदाय के ऊपर उठकर इंसानियत की मिसाल कायम करते हैं। इसी का उदाहरण देखने को मिला बिहार की रानीगंज तेतरिया में। बीते दिन परवावती देवी, जिनके पति दिग्विजय प्रसाद हैं, उनकी मौत हो गई, जो बिहार के गया जिले के अंतर्गत रानीगंज की रहने वाली थी। रानीगंज झारखंड-बिहार का बॉर्डर है। वो काफ़ी दिनों से बीमार थी। उनकी स्थानीय तुष्टि के लिए कोरोना जाँच के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र इमामगंज ले गए, जहाँ जाँच रिपोर्ट नेगेटिव आई। वहाँ से घर लौटने के आधे घंटे बाद ही उनकी मौत हो गई, जिससे उनके परिवार से लेकर आसपास के सभी लोगों ने कोरोना के डर से अर्थी देने को कंधा देने तक से मना कर दिया। लोग दाह संस्कार तक में शामिल नहीं हो रहे थे। अब यह खबर मुस्लिम लोगों को मालूम चली तो वे तुरंत वहाँ जाकर उनका साथ देने लगे। कोरोना महामारी की परवाह किए बिना उन्होंने अर्थी अपने कंधे पर लेकर शमशान घाट पहुँचाया और पूरी तैयारी के साथ मुस्लिम युवकों ने उनका अंतिम संस्कार किया, जिसमें मोहम्मद सगीर आलम, मोहम्मद रफ़ीक, मोहम्मद सुहेल, फारूक उर्फ लड्डन जी, हाफिज़ कलीम, बसंत यादव और उनके बेटे लोग मौजूद थे। यही हमारे भारत की एकता और अखंडता है। इस इंसानियत की चर्चा काफ़ी ज़ोरों पर हो रही है और चारों तरफ इस कार्य के लिए काफ़ी सराहना की जा रही है। एक तरफ भारत में कई ऐसे सांप्रदायिक लोग हैं जो भारत को जातिवाद, धर्मवाद और सांप्रदायिकता के नाम पर भेदभाव कर एकता और अखंडता को तोड़ने की बात करते हैं, तो दूसरी तरफ उसी भारत में कई ऐसे महापुरुष हैं जो भारत को एकता, अखंडता को मजबूत बना रखने के लिए धर्मनिरपेक्षता तथा मानवता का मिसाल कायम करते हैं। धन्यवाद।